इदुल अजहा, इदुल जोहा जिसे हम आम जुबान में बकरीद कहते हैं, पूरे तमाम सिटी पुलीस के तरफ से सभी भाईयों और बेहनों को मैं मुबारक बात पेश करता हूँ एडवांस में, हैदराबाद शहर में ही नहीं, पूरे हिंदुस्तान में, पूरी दुनिया म पिछले पांच-छे महीने से जो एक माहल चल रहा है जिससे आप वाकिफ हैं, यह जो वबा है कोरोना वाईरस का, इसके कारण तमाम जिन्दगी बिल्कुल एहतिहात के साथ निकल रही है, अगर आप हैदराबाद में देखें तो शुरू से ही हर मजहद में, चाहे वो का राम नौमी हो, हनुमान जैनती हो, और अभी जो तुरंद गुजरा बोना लू जिसका एक बहुत एहमियत है हैदराबाद में, हमारे क्रिश्चन कम्यूनिटी में बिशप थुम्मबाला के तरफ से जो इनीशियेटीव था इस्टर में, जिसमें की लाइव किया गया फर्स टाइम वीडियो के मारफ़त से और गुड फ्राइडे को देखा गया, फिर हमारे मुस्लिम भाई बहें जो हैं, रमजान में भी देखे कि बहुत एहतिहाद के साथ सब लोगों ने रमजान को मनाया, इद को मनाया, चुकि ऐसा महौल शायद पहले कभी इति दिहास में नहीं आया, और इसलिए सभी के कोपरेशन से और अल्ला सुभानाओ ताला के रहम से, आज अगर हैदराबाद में दूसरे बड़े शहरों के कंपारिजन में हमारा नंबर इन्फेक्शन का कम है, डेथ का कम है, तो इसका वज़ह यही है कि सभी लोगों ने मिलकर इस वबा से एक साथ लड़ने का जो एक डिसिजन लिया, सब शरीक हुए, और इसी स्पिरिट से हम लोग आगे भी चलेंगे, तो बकरीद में भी हम लोग इसी तरीके से आगे आप लोगों से गुजारिस कर रहे हैं, जैसा कि पहले सभी फेस्टिबल में हुआ था, रमजा नहीं हुई थी, जैसा कि आप जानते हैं, ये बड़ा चोर किसम का वाइरस है, ये चुपके से आपके शरीर में दाखिल हो जाएगा, अगर आप किसी के करीब जाएंगे, दोगज की दूरी बहुत जरूरी है, और इसी लिए हमारे गर्मेंट के तरफ से, और हमारे बुज जुर्ग आलिम के तरफ से, लागातार कोशिश है, सभी मस्जिद में हमेशा लोग कहते रहते हैं कि, घर पे ही अपना नमाज अदा करें, और अगर मस्जिद आना है तो घर से पहले, घर में ही वजू करके आएं, तो इन सब बातों का एहतिहात, हिदरबाद में हम लोग पिछले पांच महीनों से करते आ रहे हैं, और अभी बकरीद में भी, मुझे यकीनन पूरा भरोसा है, कि हम लोग सब मिलकर, सबसे पहले, जिसको कहते हैं, आज हम लोग सेफ बकरीद, सेफ इद का एक नारा देंगे, शायद ही कोई हैदरबाद का घर है, जिसमें बच्चे नहीं हैं, जिसमें बुजूर्ग नहीं हैं, जिसमें ऐसे लोग नहीं हैं, जिनके पास BP, हाट या कुछ मुटापा इस तरह का बिमारी न हो, उन लोगों को बचाना सबसे जरूरी है, और उनको बचाने के लिए सबसे पहला चीज़ यही है कि हम लोग कम से कम दूसरे लोगों से मिलें, मुबारत बाद, जुबानी मुबारत बाद पेश करें, गले मिलने की जरूरत नहीं है, महौल ऐसा है, अगर जान बचेगी तो आगे आप अगले बार चार और बकरे भी पुर्बान कर सकते हैं, लेकिन अभी बुज़ूर्गों को बचाएं, बच्चों को बचाएं, इसलिए जो बड़ी-बड़ी मस्जिदें हैं, जैसे मक्का मस्जिद, शाही मस्जिद, वहां के जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी हैं, उनके तरफ से भी है, जरूर, महौल अभी कोई बहुत बदला नहीं है रमजान के महीने से, रमजान के महीने में अगर आप देखिए, टोटल नंबर ओफ पॉजिटिव केसेज जो आये थे, हैदरबाद में ही नहीं, तमाम हिंदुस्तान में, उस महीने के कंपैरिजन में अभी नंबर्स जादा हैं, इन्फेक्शन के नंबर भी जादा हैं, और जिसके कारण डेथ के नंबर भी जादा हैं, तो ऐसे हालात में कहीं भी जमात का इकठा होना बिल्कुल ठीक नहीं है, जैसा कि आप लोगोंने World Health Organization के गाइडलाइन्स पढ़े होंगे, Indian Council for Medical Research, ICMR के तरफ से जो लागातार गाइडलाइन्स निकलते रहती हैं, उसमें भी इसका जिक्र है, कि किसी भी तरह का religious gathering, किसी भी मज़भ का, वो बि कोई एक ऐसा मौका है जहां ये वाइरस, जहां अभी तक नहीं गया, वहां भी जा सकता है, एक डूसले के transmission से, तो ऐसे महाल में, किसी भी तरह का gathering बाहर, बिल्कुल उचित नहीं है, और मैं आप सबों से हाँ जोर कर गुजारिश करता हूं, कि आज की तारीख में, अगर स मिल्दी रहें, इससे ज़्यादा जरूरी कोई चीज नहीं है, और सिटी पुलीस के तरफ से, मुझे बहुत खुशी होगी कि अगर आप सभी को ये समझाएं, कि ऐसे मौके पे अभी जो एहतिहात रमजान में सब लोगों ने दिखाये थे, वही अभी बकरीद में भी रख करोना को हरा कर जो वापस डिपार्टमेंट में दुबारा ड्यूटी शुरू किये, वो हमारे लिए सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन है, उनका कॉन्फिडेंस हमारे लिए हम सब के लिए एक मिसाल है, एक बात उसमें से हमारे ओफसर ने बहुत अच्छी कही, वो मैं यहाँ पे क कसाई लोग हैं, जो कुर्बानी करते हैं, जो काटते हैं जानवरों को, वो सेहत मंद है या नहीं, उनका सेहत बहुत जरूरी है, अगर वो खुद सेहत मंद नहीं है, तो वहां से भी ये वबा दूसरे जगर पहलने की गुझाईस रहती है, तो मैं आप सबसे गुजारिश करता हूँ कि जहां से भी आप लोग जा रहे हैं, गोश्ट लाने, एक बार उसका भी ध्यान रखें, कि जो कसाई लोग हैं, उनका हेल्थ बहुत जरूरी है पूरे सोसाइटी के लिए, बहुत बहुत जरूरी, बहुत सबत मिलता है, और आज की तारीख में उस कुर्बानी की एहमियत पहले से जादा है, आज सबसे पहले तो मुझे पूर्बानी देनी है अपने उन सभी आधतों की, जिसके कारण ये कोरोना वाइरस बहुत सकता है, मुझे पूर्बानी देनी है कि मैं किसी से गले मिलकर उसको ग्रीप नहीं करूं, जुबानी ग्रीटिंग्स ये भी एक तरह का कुर्बानी है चुकि सब लोगों को गले मिलना बहुत अच्छा लगता है, और पहले लोग मिलते भी थे अच्छी बात है, लेकिन अभी के माहौल में, उसकी कुर्बानी देनी होगी, उससे अलग रहना होगा हम लोगों को, इसी तरीके से जो हमारे घर म किसी भी हालत में उनको बाहर नहीं आने देना है जो छोटे बच्चे हैं उनको बाहर नहीं आने देना है तो इन सब आदतों की कुर्बानी देनी है आज हमारे देश में बहुत जरूरी है कि हम अपने उपर कंट्रोल रखें अपनी उन हर आदतों का कुर्मानी दे जिससे कि ये चोर वाइरस जो है कोरोना ये जो चाइना ने पूरे दुनिया को एक अपने तरफ से ऐसा आजीब तफ़ा दिया कि पुरा दुनिया परेशान है उससे उससे बचने के लिए जिस चीज़ों की कुर्मानी देनी है हम लोग देंगे लॉक टाउन खोलने के बाद दोनों चीज़ की एहमियत बढ़ी लाइफ और लाइवलिधूद लाइफ को भी बचाना है और लाइवलिधूद को भी बचाना है खास करके जो हमारे गरीब लोग हैं जो सुबह से शाम को मेहनत करके रात का खाना खाते हैं अगर उनकी रोजगार हम लोग बंद कर देंगे तो ये बहुत बड़ा गुना होगा और इसी लिए रोजबर्रा की जिंदगी हमेशा आगे चलती रहनी चाहिए और पब्लिक में जो अवेरनेस है पहले से बहुत ज़ादा हुआ है 90 तू 95 परसेंट लोग मास्क लगा कर रोड पर चल रहे हैं लेकि अभी भी लगवग दो हजार से धाई हजार लोगों को सिटी पुलीस के तरफ से हर रोज फाइन होता है कि वो पब्लिक प्लेसेज पे मास्क के बिना गूमते है मैं उन सभी से गुजारिस करता हूँ कि आप अपने लिए अपने परिवार के लिए अपने बच्चों के लिए उनकी सेहत के लिए जरूर मास्क पहने आप हेल्दी हो सकते हैं लेकिन आप इस virus के carrier भी हो सकते हैं हो सकता है कि आप में ये symptom न दिखे लेकिन आपके संपर्प में जो लोग आएंगे उनको ये जरूर infect करेगा इसलिए number अगर थोड़ा उपर जा रहा है या थोड़ा नीचे आ रहा है उससे अपनी साफधानी में कमी नहीं होनी चाहिए एहतिहाद ज़रूर बरतना चाहिए कम से कम अभी मुझे लगता है कि दो से तीन महीने तक तो बहुत ज़रूरी है कि हम लोग strictly follow करें implement करें जो भी government की guidelines है ICMR की guidelines है सबसे पहले तो जो हमारे देश का जो कानून है उस कानून के तहट जो भी prohibited animals हैं जैसे cow, camel या इस तरह के जानवर जिनका agriculture में अभी तुरंत use हो रहा है उनकी कुर्बानी न दी जाए और जो भी लोग कुर्बानी दे रहे हैं जो जबह कर रहे हैं जो एक hygiene के तरीके से होता है जो चाकू या जिस से cut कर रहे हैं वो कहां से लाए उसको अच्छे तरीके से sanitize जरूर कर लें हर चीज़ का sanitization करना बहुत जरूरी है एक बहुत अच्छा सिलसिला है बकरीद में की लोग गरीबों को देते हैं अपने परोसियों को देते हैं गोश्ट उसमें भी थोड़ा सा धानी बरते हैं कि अगर एक जगह से कहीं infected गोश्ट बाहर निकल गया तो वो बहुत लोगों को infect कर सकता है इसलिए हमने पहले गुजारिश की थी कि जो कसब लोग हैं उनका health बहुत important है कि वो स्वस्ट हैं वो कैसे हैं और घर में जो भी लोग जो भी लोग cutting कर रहे हैं उनका हाथ साफ रहना चाहिए जहां तक संभवो हाथ में दस्ताने पहन ले गलप्स पहन ले और उसके बाद जबह करें तो बहतर होगा जो हमारे भुजूर्ग हैं हमारे इस्लामिक स्कॉलर हैं जो हमारे आलीम हैं उनसे मैं दर्फ़ास करता हूँ कि कुछ रास्ता निकालें कुछ सोचें क्या दो ईद की नमाज एक वक्त में हो सकती है क्या इस तरह का कुछ सिलसिला अगर सोच कर वो कुछ निकालेंगे तो तो इसमें सबकी भलाई है, सभी के हेल्थ के लिए, सभी के वबा से बचने के लिए थोड़ा मदद मिलेगा, ये हमारी एक अपील है, हमारी गुजारिश है.